हेलो फ्रेंड्स, सुबह का नाश्ता हो या फिर रात को कुछ हल्का फुल्का डिनर करना हो तो ऐसे में अगर दो बूंद से बनी रेसिपी मिल जाए तो क्या कहने। कभी-कभी हमारी किचन में रखे हुए सामान से ही हम डिफरेंट तरह के वेरिएशन डालकर कुछ भी नया और टेस्टी बना सकते हैं। तो आज ऐसी ही एक नई रेसिपी मैं आपके लिए लेके आई हूँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कच्चा आलू छीलकर कद्दूकस कर लिया है और इसको अच्छे से धोकर इसका स्टार्च निकाल दिया है। और हाँ, अगर आप आलू इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो ये जो दूसरी चीज़ मैंने ली है ये है एक खीरा, जिसको मैंने कद्दूकस किया है छिलके के साथ ही और पानी के साथ ही इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि इसके पानी में है फाइबर, प्रोटीन और मिनरल्स। तो आप खीरे से भी ये रेसिपी बना सकते हैं, आलू का इस्तेमाल ना कीजिए, पर आलू का इस्तेमाल करने से नाश्ता बहुत क्रिस्प बनेगा। एक प्याज डाला है साथ में, थोड़ा मीडियम साइज़ का कट कर कर, एक टुकड़ा गाजर का लिया कद्दूकस करके, और तीखे के लिए लिया दो हरी मिर्च, आप अपने हिसाब से बैलेंस करके डालिएगा, और थोड़ा डालेंगे धनिया पत्ती। बरसात का सीज़न है तो धनिया कोई ख़ास नहीं मिल रहा है, आपके यहाँ ताज़ा ताज़ा हो तो आप ताज़ा डाल दीजिए, मेरे पास ऐसा था तो मैंने ऐसा ही डाल दिया है। तो यहाँ पर हम पहले सारी सब्जियों को एक बार अच्छे से मिक्स दे देंगे। सारी सब्जियों में अपना ही एक पानी है, तो पानी का इस्तेमाल हम बाद में करेंगे अगर ज़रूरत पड़ेगी तो। तो यहाँ पर ले लिया है एक कप गेहूं का आटा, साधारण आटा है जिससे हम चपाती और रोटी बनाते हैं, और एक चौथाई कप लिया है हमने उसी के हिसाब से यहाँ पर बेसन। आप चाहें तो इस रेसिपी को पूरी की पूरी आटे से भी बना सकते हैं, तब भी ये रेसिपी बहुत अच्छी बनेगी। पर होगा क्या, बेसन डालने से थोड़ा सा नाश्ते में प्रोटीन आ जाएगा, थोड़ी प्रोटीन रिच हो जाएगी और हेल्दी हो जाएगी। तो मर्जी आपकी है, दोनों से बनाए या फिर एक से बनाए। तो जैसे कि सब्जियों में काफ़ी पानी है तो उस हिसाब से हमने यहाँ पर अभी थोड़ा ही पानी डालकर देखा है, अगर ज़रूरत लगेगी तो आगे और पानी डाल देंगे। हमें इसको एकदम से पतला नहीं बनाना है, थोड़ा सा मीडियम बैटर ही बनाकर रेडी करना है। और हाँ, इसमें ना हमें दही का इस्तेमाल करना है, ना ही हमें इनो या फिर सोडे का इस्तेमाल करना है। बिल्कुल हेल्दी तरीके से आज हम ये बना रहे हैं। तो अब इसमें डालेंगे कुछ फ्लेवर। फ्लेवर के लिए यहाँ पर डाला एक छोटी चम्मच साबुत खड़ा जीरा, एक छोटी चम्मच डाली है पिसा हुआ धनिया पाउडर। स्वाद अकॉर्डिंग डालेंगे हम यहाँ पर नमक, और साथ में ही डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग यहाँ पर मिर्च। मैंने जितनी ली है आप अपने हिसाब से लीजिएगा। तो मैंने तो यहाँ एक चौथाई चम्मच डाली है, और बिल्कुल एक पिंच डालेंगे हम गरम मसाला। गरम मसाला बहुत कम डालना है, ज़्यादा डाल देंगे तो ये जो इस नाश्ते का फ्लेवर है ये उसको ख़त्म कर देगा। सिर्फ टेस्ट के लिए सिर्फ एक चुटकी डालना है। तो मसालों को भी हम अच्छे से मिक्स दे देंगे। और ये देखिए, हमें और इसमें एक्स्ट्रा पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल सही कंसिस्टेंसी का ये बैटर बनकर हमारा रेडी हुआ है।
बिल्कुल ऐसा ही बनाना है, ऊपर से गिरे तो रुक रुक कर रहा है। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। एक बार मिक्सचर को हम यहाँ अच्छे से मिक्स दे देंगे और एक छोटे वाला पैन ले लेंगे, या बड़े पैन पर या फिर तवे पर भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अभी स्टार्टिंग में बिना तेल के इसको फैला दिया है, दो चम्मच भरकर, और ऊपर से साइड में हल्का हल्का तेल डाल देंगे। आप चाहे तो देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और सिर्फ एक मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे एक साइड से पकने देंगे। बहुत ईजी से पक जाता है, कुछ चिपकता नहीं है, कुछ नहीं होता। और दूसरी साइड से भी इस नाश्ते को क्रिस्प करने के लिए हम हल्का सा तेल डाल देंगे। तेल की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से बैलेंस कर सकते हैं। आप नहीं डालना चाहते तो आप ना भी डालें। नॉन स्टिक पे इसको बिना तेल के भी आप बना सकते हैं। मैंने इस नाश्ते को थोड़ा सा क्रिस्प करने के लिए हल्के से तेल का इस्तेमाल किया है। और ये देखिए, ना तो हमारा नाश्ता चिपक रहा है और ना ही टूट रहा है। दोनों साइड से ये बहुत अच्छे से क्रिस्प हो गया, अच्छे से पका लिया है हमने। बस इसी मिक्सचर में से हम इस तरीके से नाश्ते को तैयार कर लेंगे। तो फ़िलहाल मैं अभी इसके तीन या चार पीस ही तैयार कर रही हूँ। जब खाना होगा तो ताज़ा ताज़ा गरम गरम बना लेंगे। तो अब बारी आपकी है, आप भी एक बार इस नाश्ते को इस तरीके से बनाकर ज़रूर देखिए। फिर चाहे आप इसे दही के साथ, चटनी के साथ, सॉस के साथ या फिर रूखा भी खाएंगे तो बहुत मज़ा आएगा। बहुत हेल्दी है, यूनिक है, Tasty है। आपको रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर से बताइएगा। तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा अगर आप चैनल पर नए आए हो तो। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.